Hello friends, welcome to Dolphin Appliance channel. ये हमारी कंपनी की six plus two model soda shop machine है। ये जो वाइट कलर्स में है ये वाइट शॉप मॉडल मशीन है, स्टैंड टेबल टॉप और स्टैंड मॉडल मशीन है। सिक्स प्लस टू आठ फ्लेवर की है, सिक्स सोडा वाले फ्लेवर है, दो जूस वाले फ्लेवर से, जिसके ऊपर बजरंग सोडा शॉप करके लिखा है। जो कस्टमर ने हमको रिक्वायरमेंट किया था उस हिसाब से पूरा प्रिंटिंग किया है। कस्टमर कलर डेकोरेशन सब पूरा करके दिया हुआ है। जो अभी हमारा डिलीवरी के लिए जा रही है मशीन, मेहसाना के अंदर कड़ी करके वहाँ के लिए हमने बनाई है मशीन, जो टेस्टिंग होकर कंप्लीट हो चुकी है। और ये वाली जो ब्लैक कलर्स में है डिज़ाइन, वो मशीन हमारी six plus two mobile machine है, जो कोई भी आप गाड़ी में इसको इंस्टॉल कर सकते हो। एट फ्लेवर की मशीन है, छः सोडा वाले फ्लेवर है, दो जूस वाले फ्लेवर से। आप पूरी मशीन देख सकते हो। और ये बाजू में ग्रीन कलर की जो मशीन है वो हमारी मशीन कारवार जा रही है कर्नाटका में, जिसके ऊपर कस्टमर ने हमको जो नाम दिया था वो हमने नाम लिख के दिया हुआ है उसके ऊपर। दोनों ही तीनों ही मशीन डॉल्फिन ब्रांड की मशीन है, टॉप क्वालिटी की मॉडल है। आपको मशीनें पूरी दिखा रहे हैं यहाँ से, जिसके अंदर लेंसर कंपनी के वाल लगे हुए हैं। और यहाँ पे हमने आगे इसका टेम्परेचर कंट्रोलर दिया हुआ है, जिसके अंदर से आप सेटिंग कर सकते हो। ठंडा कम ज़्यादा अगर निकलना तो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। या पूरी मशीन देख सकते हो, उसका साइड लुक भी देख सकते हो आप पूरी मशीन का। ये हमारी बेसिक मॉडल है, जो बेसिक मॉडल रहती है उस टाइप की मॉडल है। और ये मोबाइल मशीन है जो गाड़ी में इंस्टॉल होने वाली मशीन है। इसके अंदर भी हमने लेंसर कंपनी के वाल लगाए हैं। Stainless steel three zero four food grade material का स्टील यूज़ किया इसके अंदर। यहाँ पे ड्रेनेज ट्रे है इसका, आप देख सकते हो स्टील का क्वालिटी भी। जो कस्टमर ने हमको नाम बताया तो नूरेन सोडा सेंटर करके वो नाम हमने लिख के दिया इसके अंदर। और यहाँ मशीन की पूरी क्वालिटी देख सकते हैं। यहाँ पे जो पीछे पूरा स्टेनलेस स्टील पाइप फैब्रिकेशन से पूरा इसका कंप्रेसर सिस्टम बिठाया है हमने। इसका वाटर टैंक है, यहाँ पे जो पानी रिफिल होता है इसके अंदर वाटर टैंक है। और यहाँ पे पीछे हमने सर्किट बोर्ड लगा के दिया हुआ है, जिसके अंदर आपको टेम्परेचर शो करेगा कितना टेम्परेचर है। इसका दो स्विच भी दिया गया है, एक कंप्रेसर का एक पंप मोटर का, दो स्विच लगाया है। और दोनों का कनेक्शन हमने अलग दिया है। कंप्रेसर का कनेक्शन है, ये ऑरेंज वाला कनेक्शन है वो मोटर का है जो इन्वर्टर में इंस्टॉल होता है। और यहाँ पे आप इन्वर्टर बैटरी भी लगा सकते हो। इसको हमने ओपन रखा है, ओपन की वजह से इसको कोई इन्वर्टर बैटरी को वेंटिलेशन चाहिए तो वो ओपनली उसका वेंटिलेशन मिल सकता है उसमें। और ये पूरा स्टेनलेस स्टील पाइप से बनाया गया है, आप देख सकते हो। और यहाँ पे हमने वाटर लेवल कंट्रोलर का पाइप भी दिया हुआ है, जहाँ से वाटर लेवल पाइप यहाँ तक जाएगा तो आपको पता चलेगा इसके अंदर कितना पानी भरा हुआ है।
जो भी हमारी डिलीवरी के लिए जा रही है, इसलिए हमने मशीन की वीडियो मेक की है। आप पूरी मशीन देख सकते हो, तीनों तीन मशीन डिलीवरी के लिए जा रही है अभी। और यहाँ पे दूसरी भी ये जूसर मशीन भी है, दूसरी मशीन भी यहाँ प्रोडक्शन में पड़ी हुई है, जो टेस्टिंग हो रही है, रेडी हो रही है, जिसके ऊपर स्टिकरिंग डेकोरेशन सब लगने वाला है। फिर वो भी मशीन डिलीवरी के लिए जाएंगी यहाँ से। Thank you for watching.